हेलो फ्रेंड्स, आज हम फिजिक्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो sentup exam Bihar board class twelfth 2020 में पूछा गया है। हमने प्रीवियस लेक्चर में मैथमेटिक्स के जितने भी साठ क्वेश्चन थे उसका हमने आंसर की दिया है explanation के साथ। अगर आप वो वीडियो नहीं देखें तो इस वीडियो के एंड में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके देख सकते हैं। तो चलिए आज हम फिजिक्स के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, तो यहाँ पे जो दिए हुए हैं अब टोटल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बयालीस क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चन है सब डिस्कस करेंगे, साथ साथ इसका explanation भी बताएंगे, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। तो पहला क्वेश्चन है, परावैद्युतता का एसआई मात्रक क्या होता है, यानी यूनिट पूछ रहा है परमिटिविटी का क्या होता है। तो परमिटिविटी जानते होंगे, फोर्स का फार्मूला होता है F equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. तो क्यू वन यहाँ पे क्या है, चार्ज है, तो चार्ज का क्या होता है unit coulomb into coulomb, coulomb square हो जाएगा। ये आर क्या होगा, मीटर में लेंगे, मीटर स्क्वायर हो जाएगा। हमें इसका निकालना है, एप्सिलॉन नॉट का निकालना है। तो क्या हो जाएगा, फोर्स का न्यूटन होगा, तो न्यूटन नीचे आएगा, coulomb square by newton into metre square. तो मीटर ऊपर आएगा तो मीटर इन्वर्स हो जाएगा, न्यूटन इन्वर्स हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी होगा पहले का। फिर दूसरा क्वेश्चन है, आवेशित संधारित्र की दोनों पट्टियों के कुल आवेश का योग क्या होता है। अगर दो प्लेट है उसको चार्ज कर दिया जाए, उस पर चार्ज कैपेसिटी है, तो हम जानते हैं प्लेट में जो होता है चार्ज कभी स्टोर नहीं होता, उसमें कभी रहता नहीं है। तो दो प्लेट के चार्ज को अगर जोड़ते हैं तो उसका क्या आएगा, वैल्यू जीरो आएगा। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, ए हो जाएगा। फिर तीसरा नंबर क्वेश्चन है, धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति होती है। तो धारावाही चालक के अंदर जो इलेक्ट्रॉन की गति होती है वो क्या होती है, अपवाही होती है, यानी ड्रिफ्टिंग होती है। ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी से आया है, ड्रिफ्टिंग। फिर फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, वायु में स्थित इकाई धन आवेश को घेरने वाली सतह से निकलने वाली संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का मान निकालें। तो आप गॉस थ्योरम पढ़े होंगे, तो गॉस थ्योरम में जानते हैं टोटल फ्लक्स जो होता है क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट के इक्वल होता है। तो यहाँ पे बोला total electric flux per unit, per unit positive charge. तो जो फ्लक्स हो जाएगा, फ्लक्स क्या होता है, total charge inside a close surface by epsilon naught. तो इसको चार्ज को हमें नीचे ले जाना यानी पर यूनिट क्या बोल रहा है, पॉजिटिव चार्ज इक्वल टू क्या आएगा, वन बाई एप्सिलॉन नोट आएगा। एप्सिलॉन नोट को ऊपर ले जाएँगे क्या आएगा, एप्सिलॉन नोट का इन्वर्स आएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा। फिर फाइव नंबर क्वेश्चन है, बिंदु आवेश से आर दूरी पर विद्युत विभव का मान होगा। तो हम जानते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, one by four pi epsilon naught into Q by R होगा। तो आर की ये क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो ये क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा आर के, बी ऑप्शन होगा। फिर सिक्स नंबर क्वेश्चन है, किसी धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन का संवहन वेग यानी ड्रिफ्ट वेलोसिटी तथा चालक पर आरोपित विद्युत क्षेत्र यानी इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच संबंध बताना है। तो हम जानते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला ही होता है minus charge on electron into electric field by mass of electron into क्या होगा, टाइम होगा। तो ये क्या है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी के इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा। फिर सेवन नंबर क्वेश्चन है, ये कैपेसिटर का क्वेश्चन है। सिक्सटी फोर समरूप बूंदे यानी ड्रॉप्स जिनमें प्रत्येक की धारिता फाइव माइक्रोफैराड है, मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है, तो बड़े बूंद की धारिता होगी, यानी बड़े बूंद का हमें कैपेसिटर निकालना है। तो हम जानते हैं यहाँ पे वॉल्यूम सेम करेंगे, सिक्सटी फोर जो ड्रॉप्स होगा, ड्रॉप्स का हम क्या मान लेते हैं, रेडियस स्मॉल आर, तो क्या होगा, ड्रॉप्स कैसा होता है, स्फीयर जैसा, गोले जैसा, तो इसका वॉल्यूम क्या होगा, four by three pi R cube equal to क्या करें, जो बड़ा बूंद है उसका रेडियस हम बड़ा आर मान लेते हैं, तो इसका वॉल्यूम करेंगे equal four by three pi R cube, ये कैंसिल हो जाएगा। अगर आर क्यूब आर क्यूब से अगर इधर हम क्यूबिक रूट ले तो कितना आ जाएगा, चौंसठ का चार आ जाएगा, स्मॉल आर का आर हो जाएगा। तो यहाँ पे स्मॉल आर का दिया हुआ है कैपेसिटर कितना, पाँच माइक्रोफैराड दिया हुआ है, तो फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो बड़े बूंद का कैपेसिटी आ जाएगा, तो फोर इंटू फाइव करेंगे कितना आ जाएगा, ट्वेंटी माइक्रोफैराड, डी ऑप्शन होगा। फिर एट नंबर क्वेश्चन है, विभव मापी से मुख्यतः मापी जाती है, यानी पोटेंशियोमीटर से मापी जाती है, प्रतिरोध भी मापी जाती है, इंटरनल रेसिस्टेंस, पोटेंशियल डिफरेंस भी नापा जाता है, कभी-कभी धारा भी नापा जाता है, यानी इनमें से सभी, यानी डी ऑप्शन होगा।
फिर नाइन नंबर क्वेश्चन है, एक तार का प्रतिरोध आर है, इसे खींचकर व्यास आधा कर दिया जाए तो तार का प्रतिरोध क्या होगा? तो, तो रेसिस्टेंस हम जानते हैं एरिया के क्या होगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो रेसिस्टेंस को हम लिख सकते हैं वन बाई डी स्क्वायर। जब पहले तार का जो व्यास है डी रहा होगा तो क्या होगा, R inversely proportional to D square. अब क्या किया गया, आधा किया गया, तो नया आर जो हम ले रहे हैं आर वन ले रहे हैं, अगर इसको आधा करेंगे तो क्या हो जाएगा, डी स्क्वायर बाई फोर हो जाएगा। वन बाई डी स्क्वायर क्या है, आर है, ये फोर ऊपर जाएगा तो कितना आ जाएगा, फोर आर हो जाएगा। यानी नया रेसिस्टेंस जो बनेगा चार गुना बनेगा पहले आर का, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। फिर टेन नंबर क्वेश्चन है, एक आवेश क्यू विद्युत क्षेत्र इलेक्ट्रिक फील्ड ई तथा चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड बी की संयुक्त उपस्थिति में गतिमान हो तो उस पर लगने वाला बल क्या होगा? तो हम जानते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड के द्वारा जो बल लगता है क्या लगता है, F equal to Q E. Magnetic field के द्वारा जो फोर्स लगता है वो क्या होगा, Q B V, Lorentz force है। तो टोटल को ऐड कर देंगे तो क्या होगा, Q E plus Q B V. तो कौन सा होगा, दोनों में से क्यू कॉमन है तो E plus B into B, C option होगा इसका। फिर ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, अगर दो आवेशों के बीच की दूरी बढ़ा दी जाए तो उनकी वैद्युत स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? तो हमने अभी पीछे डिस्कस किया था, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्या होगा, आर के। तो जब आर को क्या करेंगे, दूरी बढ़ा देंगे तो स्थितिज ऊर्जा क्या होगा, घट जाएगा, तो ऑप्शन ए होगा। फिर ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, दो प्रतिरोध आर एवं टू आर को एक विद्युत परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। आर एवं टू आर में उत्पन्न ऊष्मीय ऊर्जा का अनुपात निकालना है। तो श्रेणी में कभी भी जोड़ेंगे रेसिस्टेंस को तो ये क्या होगा, इसमें जो करंट होगा सेम होगा, इसके कारण क्या होगा, टाइम भी सेम होगा। तो हम जानते हैं, तो ऊष्मीय ऊर्जा का हम फार्मूला जानते हैं, H equal to I square R T. अब यहाँ पे क्या है, ऊष्मीय ऊर्जा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर के, तो क्या हो जाएगा, H one by H two, H one अनुपात एच टू क्या हो जाएगा, ये पहला आर था, दूसरा क्या था, टू आर था, तो क्या होगा, वन बाई टू होगा, यानी वन अनुपात टू हो जाएगा आंसर।
फिर तेरह नंबर क्वेश्चन है, छः माइक्रोफैराड धारिता के तीन संधारित्र उपलब्ध हैं, उनके संयोजन से प्राप्त न्यूनतम एवं अधिकतम धारिता होगी। तो हमें कैपेसिटर दिया हुआ है छः माइक्रोफैराड का, तीन कैपेसिटर दिया हुआ है, तो हमें इससे मिनिमम और मैक्सिमम इक्विवेलेंट कैपेसिटर निकालना है। तो मैक्सिमम तो निकल सकता है जब इसे पैरेलल में हम क्या कर दें, जोड़ दें। पैरेलल में जोड़ेंगे तो क्या होगा, छः माइक्रोफैराड तीन बार होगा यानी अठारह होगा। फिर अगर इसको सीरीज में जोड़े तो क्या होगा, वन बाई छः, वन बाई छः, वन बाई छः हो जाएगा। इसको ऐड करेंगे तो क्या आएगा, थ्री बाई छः आ जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा। इसको अगर हम पलटते हैं तो क्या आएगा, टू माइक्रोफैराड आएगा। तो मिनिमम क्या आएगा, टू माइक्रोफैराड आएगा जब सीरीज में जोड़ेंगे, जब पैरेलल में जोड़ेंगे तो अधिकतम आएगा, तो सी ऑप्शन होगा। फिर यहाँ पे चौदह नंबर क्वेश्चन है, एक पर्यावर्ती धारा I equal to sixty sine hundred pi T में धारा के मूल माध्य वर्ग का मान क्या है, यानी रूट मीन स्क्वायर का वैल्यू निकालना है अल्टरनेटिंग करंट का, तो ये क्या हो जाएगा, I R M S formula होता है I naught by root two, तो आई नॉट क्या होगा, सिक्सटी बाई रूट टू करेंगे तो क्या आएगा, थर्टी रूट टू आ जाएगा, बी ऑप्शन होगा। फिर पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, एल आर श्रेणी संयोजन की प्रतिबाधा होती है, यानी इम्पीडेंस पूछा है एल आर सर्किट का, तो क्या होता है, root under R square omega square L square. फिर सोलह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी किरणें चुंबकीय क्षेत्र के द्वारा विक्षेपित नहीं होती है? अल्फा किरण होता है, डिफ्लेक्शन होता है मैग्नेटिक फील्ड द्वारा, गामा रे नहीं होता, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, गामा रे। ये तो ऑप्शन सी सही होगा क्योंकि ये मैग्नेटिक फील्ड द्वारा डिफ्लेक्ट नहीं होता। फिर सत्रह नंबर क्वेश्चन है, चौक कुंडली का शक्ति गुणांक है, तो ये स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। तो चौक कॉइल का हमें जो पावर फैक्टर निकालना होता है क्या होता है, power equal to V I. Choke वाले केस में हम कॉस फाई को क्या लेते हैं, नाइन्टी डिग्री, तो कॉस नाइन्टी डिग्री पे क्या होगा, ज़ीरो वैल्यू आएगा, तो चौक कॉइल का पावर फैक्टर क्या होगा, ज़ीरो होगा, ऑप्शन सी होगा। फिर अठारह नंबर क्वेश्चन है, बायो सावर्ट नियम का गणितीय रूप है, यानी बायोट सावर्ट लॉ के मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला पूछा है, तो ये पहला ही होगा, mu naught by four pi I D L into R vector by R cube. फिर नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी पूछ रहा है, तो निकेल का जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होता है आयरन जैसा होता है, लोह चुंबकीय जैसा होता है। फिर ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, चुंबकीय याम्योत्तर एवं भौगोलिक याम्योत्तर के बीच का कोण कहलाता है। तो यहाँ पे डेफिनेशन डायरेक्ट पूछा है, angle between magnetic meridian and geographical meridian क्या होता है। तो एंगल ऑफ डिक्लिनेशन को कहते हैं, यानी दिक्माप को कहते हैं। फिर ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, किसी द्रव्यात्मक माध्यम में विद्युत चुंबकीय तरंग की चाल निर्भर नहीं करती है। तो क्या होगा, हम जानते हैं वेलोसिटी जो इक्वल होता है electric field by magnetic field, या इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको कैलकुलेशन करेंगे तो एप्सिलॉन नॉट परमिटिविटी या मैग्नेटिक परमिएबिलिटी, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं लैम्डा वेवलेंथ इंटू फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ पे जो हमने लिखा है भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, तो सब पे डिपेंड करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड पे भी करेगा, एप्सिलॉन नॉट म्यू नॉट पे भी करेगा। यहाँ पे लैम्डा क्या है, वेवलेंथ है, एफ क्या है, फ्रीक्वेंसी पे भी करेगा, तो फ्रीक्वेंसी पे करेगा, वेवलेंथ पे करेगा, परमिटिविटी पे भी कर रहा है, तो ये तीनों होगा, इस पे नहीं कर रहा है। तो यहाँ यही पूछा है निर्भर किस पे नहीं कर रहा है, इंटेंसिटी पे नहीं कर रहा है, सी ऑप्शन होगा। फिर ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, एक समद्वितल लेंस के प्रत्येक तल की वक्रता त्रिज्या 20 सेंटीमीटर तथा लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक 1.5 है, तो लेंस की फोकस दूरी निकाल लें। तो हम जानते हैं लेंस मेकर फार्मूला से क्या होगा, one by F equal to mu minus one into one by R one, वक्रता त्रिज्या one minus one by R two. तो यहाँ पे क्या है, बाईफोकल लेंस है, तो आर वन आर टू बराबर होगा, आर टू जो लेंगे माइनस में लेंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो one by twenty, one by twenty, two by twenty होगा। टू बाई ट्वेंटी को क्या लिखेंगे, वन बाई टेन। फिर यहाँ पे क्या म्यू कितना है, वन पॉइंट फाइव, उसमें से माइनस वन करेंगे ज़ीरो पॉइंट फाइव आएगा। इसको कैलकुलेशन करके कितना आया था, वन बाई टेन। फिर इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, वन बाई ट्वेंटी। ये वन बाई ट्वेंटी क्या आया, वन बाई एफ आया। इसको पलट देंगे तो क्या आएगा, बीस सेंटीमीटर। सी ऑप्शन होगा सही। फिर ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश की अनुप्रस्थ तरंग प्रकृति की पुष्टि होती है, यानी the transverse nature of light wave is established by. तो ये सिर्फ किसके द्वारा होता है, ध्रुवण द्वारा, यानी पोलराइजेशन द्वारा होता है। ये डिफिनेशन था, बी ऑप्शन हो जाएगा। फिर ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, एक सरल सूक्ष्मदर्शी से बना प्रतिबिंब होता है, यानी सिंपल माइक्रोस्कोप के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वर्चुअल एंड इरेक्ट, यानी आभासी एंड सीधा बनता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। स्टूडेंट हमने यहाँ पे 24 नंबर क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, बाकी जो क्वेश्चन बचे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। और हमने प्रीवियस लेक्चर में मैथमेटिक्स के 60 क्वेश्चन को डिस्कस किए थे एक्सप्लेनेशन के साथ हिंदी में और इंग्लिश में। अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के लास्ट में मिलेगा उसका लिंक, वहाँ जाके देख सकते हैं। अगर कोई भी डाउट हो कमेंट करें, कमेंट के माध्यम से उसका सोल्यूशन दिया जाएगा। Thanks for watching.